हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंदर 2 मिनट के अंदर मैं आपको बता के जाने वाला हूं कि आपका जो रिजल्ट आ चुका है उसके बाद का जो प्रोसेस है वो क्या रहने वाला है। Because अब आपको एनटीए पे डिपेंड नहीं रहना है, अब एनटीए आपका कुछ नहीं करेगा। जिस यूनिवर्सिटी के लिए आप लोग अप्लाई करे होंगे उसी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके आपको सारा कुछ करना है। ओके, तो ये आप कैसे पता करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां पे मैं आपको काफी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं इसी से रिलेटेड, तो आप लोग चैनल को जो है ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम वाले चैनल को। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपका जो स्कोर कार्ड है वो आपको शो कर रहा होगा, आपने देख लिया होगा। स्कोर कार्ड में सबसे नीचे आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है यूनिवर्सिटी लिस्ट। ओके, तो यहाँ पे आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है, जो जो आपने फिल करी थी उन्हीं यूनिवर्सिटी के लिए आप लोग एलिजिबल हो, उन्हीं में आप अप्लाई कर सकते हो। तो अब आपको करना क्या है, जैसे इस स्टूडेंट ने सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी यानी कि JNU को फिल करा है यहाँ पे, उसके बाद इसने इफ्लू को फिल करा था, English and foreign language university को फिल करा यानी कि इफ्लू को फिल करा है। तो सबसे पहले इसको JNU की वेबसाइट पे जाना है, फिर इफ्लू की, फिर अदर जो यहाँ पे फिल करी है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, यानी कि जितनी भी यूनिवर्सिटी आपने यहाँ पर फिल करी है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करना पड़ेगा और वहीं से चेक करना पड़ेगा कि किसका पोर्टल ओपन हुआ है और किसका नहीं हुआ है, किसका ओपन हो गया है। ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। बस आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल सिंपल है। ये सारी यूनिवर्सिटी जो भी आपने फिल करी है यहाँ से लिस्ट देख लेना और उनकी वेबसाइट पे विजिट करके आप लोगों को अपना जो रजिस्टर है वो करना है या फिर कैसे वो एडमिशन लेगी वो प्रोसेस आपको वहीं से पता चलेगा। ओके, सो गाइज इस शॉर्ट वीडियो के अंदर आपको ये इन्फॉर्मेशन देना था। सो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा गाइज। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।